प्रशासन का बुल्डोजर लगतार गरच रहा है शहर शहर भू माफियाओं और अवेद अतिक्रमन के खिलाब कारवाई की जा रही है अब योगी का बुल्डोजर अकलेश के वधायक नाहिद हसन पर चला है योगी प्रशासन ने बड़ी कारवाई करते हुए शामली के कैराना वधान सबा सीट से सपा वधायक नाहिद हसन के राइस मिल को कुर्क कर ली है क्या कुछ है पुरा मामला बेखिये इस रिपोर्ट में शहर शहर गरज रहा है योगी का बुल्डोजर अपराधी योगी के डर से थर थर काप रहे हैं शहर शहर भूमाफियाओं और अवध अतिक्रमन के खिलाब तगडिक कारवाई की जा रहे है और अब बड़ी कारवाई हुई है अकलेश के वधायक नाहिद हसन के खिलाब क्यराना से समाजबादी पार्टी के वधायक नाहिद हसन को बड़ा जटका देते हुए उनकी राइस मिल की संपती को प्रशाशन द्वारा कुर्ख करके अपने कबजे में ले लिया गया है नाहिद हसन के छे बिगा जमीन को कुर्ख किया गया शामली में मंडी समीती का बकाया समय से ना देने पर नाहिद हशन की संपती पर प्रिशाशन ने ये बड़ी कारवाई की है जेल में बंद रहकर ही चुनाव लड़कर जीत हासल करने वाले नाहिद हशन का शामली में बाइपास रोट पर राइस मिल है बताया ज़ारा है कि मिल पर 16 लाक रुपे का मंडी समीटी टेक्स बकाया था SDM के निर्देश पर तैसिलदार और राजस्व विभाग की टीम ने मील को कुर्क कर दिया है समराट राइस मिल पर चस्पा किये गए आदेश में कहा गया है कि आप भूराजस्व की राशी या वसूली योग्य बकाया भूराजस्व को जमा करने में असफल हुए है इसलिए सूचित किया जाता है कि समपती जब्त कर ली गई है और आपको आगे से समपती के हस्तांतरन विक्री दान से रोका जाता है अन्य वैक्तियों को भी उक्त समपती की विक्री दान या अन्य रूप में प्राप्त करने से रोका जाता है तैसलदार ने बताया कि समराट राइस सेलर पर क्रिशी उतपादन मंडी समीती कराना के 17,52,033 रुपे तरपन पैसे बकाया थे साल 2019 में मंडी समीती की और से आर्सी जारी कर दी गई थी जिसके बाद 2 दिसंबर 2019 को 1,47,690 रुपे जमा किये गए थे करीब 16,00,000 रुपे अभी भी बकाया है समराट राइस सेलर में विधायक जौधरी नाइध हसन के पता मुनवर हसन, चाचा सर्वर हसन और साजिदार शहजाद के नाम शामल है क्रिशी उतपादन मंडी समीती का बकाया ना जमा करने पर समराट राइस सेलर की सवा 6 बिगा भूमी को कुर्क किया गया बतादे कि राइस सेलर काफी समय से बंद है इस पर लोन भी लिया हुआ था समराट राइस सेलर की संपती कुर्क होने से नाइध हसन के परिवार में हड़कम मचा हुआ है बतादे कि ये राइस सेलर नाइध हसन के पता मरहूम चौधरी मुनवर हसन के समय से ही बंद पड़ी है केराना SDM और तैसिलदार ने अपनी टीम के साथ राइस मिल पर जाकर नोटिस चस्पा कर दिया जिस पर 16,30,000 रुपए का बकाया होने की बात लिखी है अगर नाहिद हसन और उनका परिवार धनडाशी वापस नहीं दे पाता तो उसकी फैक्टरी समय अनुसार निलाम कर दी जाएगी तो उतर प्रदेश के कैराना से समाजवादी पार्टी के वधायक चौधरी नाहिद हसन की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही कैराना वधानसवा सीट से जीत दर्श कर वधानसवा में पहुचे नाहीद हसन को गुंडा एक्ट समय अनिध हराओं में वोटिंग से पहले ही पुलस की और से नामांकन के समय जेल में भेज दिया गया था जिसके बाद उनकी अब तक ना तो जमानत हुई है और ना ही उनकी वधानसवा की शपत ग्रहन पुण हो पाई है और अब योगी प्रशासन की तरब से ये बड़ी कारवाई हुई है इस कबर में फिलाल इतना ही तमाम खबरों के लिए देखते रहे कापिटल टीवी उत्रप्रदेश नमस्कार